बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो हाँ, आपको यहाँ पे मैं बहुत ही फैंटास्टिक सी Tricks देने वाली हूँ एक फैंटास्टिक सी recipe के लिए, और उसको आपको एंड तक फॉलो करना होगा, तो इंशाल्लाह आपकी भी इसी तरह टेस्टी सी recipe बन करके तैयार होगी। सबसे पहले मैं आपको दही दिखा रही हूँ, हाफ़ प्याली है, हाफ़ प्याली से लिटिल सा कम ही है। इसको अच्छे से मैश कर रही हूँ, तो उसको क्रीमी सा टेक्सचर देना है, कोई लम्स ना रह जाए। आप बेशक कुछ भी यूज़ कर सकते हो उसके लिए, ब्लेंडर भी यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको यूज़ करना है। ये टेक्सचर हमें चाहिए तो ब्लेंडर से जल्दी हो जाएगा दही। वेल, लेकिन उसमें वो जो है ना ब्लेंडर के साथ चिपका रहेगा तो वो अच्छे से हमसे साफ़ नहीं होगा, इसलिए मैंने प्याली में ही इसको ब्लेंड किया। तो यहाँ पे आपको चिकन दिखा रही हूँ। अच्छा, दही जो है ना चिकन का चौथाई हिस्सा है, ठीक है ना, वन फोर्थ चिकन का हिस्सा है दही। तो इसमें फिर भी मुझे जो है ना चिकन कम लगा था, तो मैंने चिकन बाद में ऐड किया था और मसाले भी बढ़ाए थे। वेल, यहाँ पे मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ लेमन, ठीक है। लेमन आप ले सकते हो या विनेगर भी ऐड कर सकते हो, उसको डायरेक्ट ही लगा देना है। उसको मैंने साइड पर रख दिया लगा के। तो यहाँ पे मैं फूड कलर या रेड और नमक लिया, और यहाँ पे ज़ीरा पाउडर है और उसके आगे हल्दी पाउडर है, और यहाँ पे मैंने लिया है धनिया पाउडर और ये रेड चिली पाउडर है, ब्लैक पेपर है, और यहाँ पे थोड़ा सा लौंग का पिसा हुआ था मेरे पास, मैंने ले लिया। और ये जो है अजवाइन है, दो चुटकी है। इसको अच्छे से इसी में मैं मिक्स कर लूँगी। और जिस चीज़ को ये recipe इंशाल्लाह इजी लगी तो वो ट्राई कर सकते हैं आप। यहाँ पे कुछ चीज़ अगर आपके पास नहीं भी अवेलेबल, फ़र्ज़ करें फूड कलर नहीं अवेलेबल, तो आप थोड़ी सी हल्दी एक्स्ट्रा डाल लो या रेड चिली पाउडर थोड़ा ज़्यादा डाल लो। और जिसको स्पाइसेस अच्छे लगते हैं टिक्कों में, वो अच्छे से जो है ना कूट के डाल ले, वो हरी मिर्च डाल ले, ठीक है। हरी मिर्च ऐड कर लें या ब्लैक पेपर ज़्यादा कर लें, या वाइट पेपर भी होता है ब्लैक की जगह वाइट भी डाल ले, उसको ज़रा क्वांटिटी बढ़ा ले उसकी, तो वो ज़्यादा ही मज़ेदार बनेंगे। तो ये ऊपर ऊपर कोटिंग होनी है, और जब ये चीज़ मैरिनेट होती है ना तो उसमें इतना जायका रच जाता है ना, तो फिर ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती ज़्यादा मसालों की। इसलिए मैं मुनासिब ही अपनी क्वांटिटी, अपनी इसकी ना चिकन की क्वांटिटी के मुताबिक जो है ना मैंने हर चीज़ ऐड की है। तो आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हो जितनी आपको स्पाइसेस और जितना नमक चाहिए। वैसे भी चिकन में ज़्यादा नमक जो होता नहीं है, तो आप ऐसा करें, ज़्यादा नमक अच्छा लगता नहीं है, ठीक है। एक तो ये ब्लड प्रेशर तेज़ करता है, सीधी बात है, और नमक ज़्यादा हो जाए तो वैसे भी ब्लड। अच्छा, यहाँ पे आपको दही की मिकदार ज़्यादा लग रही है ना, तो मैंने क्या किया था, मुझे भी लग रही थी, तो मैंने इसमें थोड़ा सा चिकन और इतना ही चिकन और ऐड किया था। It's mean के हाफ़ प्याली में मैंने तकरीबन ढाई प्याली जितना चिकन डाला था। अब इसमें मैं जो है लहसुन अदरक ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे उसकी क्वांटिटी बढ़ा ही लेनी थी चिकन की, तो उस हिसाब से मैंने लहसुन अदरक लिया है। दो जवे मैंने लिए हैं यहाँ पे अदरक के, और चार से पाँच जवे लिए मैंने लहसुन के अच्छे से इसको मैं यहाँ पे क्रश करके डालूँगी ताकि इसकी जो है ना कोई भी मोटा सा गुठली इस तरह नज़र आए। अच्छा यहाँ पे फ्राई पैन रख लिया मैंने इसमें बहुत ही कम यानी तीन टीस्पून जो है ना मैंने यहाँ पे आयल डाला है। इसके ऊपर मैंने सारा मैरिनेटेड चिकन डाल दिया और ये मैंने चौबीस घंटे मैरिनेट किया था। चौबीस घंटे या आप बारह घंटे भी लगा सकते हो या अगर आप फ़ौरन भी इसको आपको चाहिए टिक्के बना रही हूँ मैं यहाँ पे, इसको मैं लिटिल सा पानी रख दिया उसी में, यानी कि उसको अच्छे से वो बर्तन को साफ़ करने के लिए और उसमें थोड़ा सा जो है पानी ऐड कर दिया है। उसको अच्छे से मैंने उसमें मिक्स कर लिया पानी में, जो जो उसमें दही रह गया था जो, उसको मैं इस पर डाल दूँगी ताकि ये जो इसका ना एक जूसी सा टेक्सचर आ जाए और वो उस वाटर में अच्छे से गल जाए। इसको मैं दम में ही गालूँगी कि अगर आपके पास कोई ढक्कन वाला ऐसा बर्तन है, कोई फ्राई पैन ढक्कन वाला है तो वो बेस्ट है। तो लेकिन मैंने क्या किया था, मैंने इसके ऊपर जो है एक टाइम की लिमिट होती है वो मुझे पता थी। अगर आपके पास नहीं लिमिट है तो आपको बार बार इसको देखना पड़ेगा कि कहीं से जलना जाए। वैसे नॉन स्टिक में जलता नहीं है, लिटिल सा कलर ही आता है लेकिन जलता नहीं है क्योंकि मैंने इसको दम की फ्लेम में बनाया था। सबसे पहले मैंने ज़्यादा फ्लेम में मैंने इसको अच्छे से पहले इसको फ्राई किया था, अच्छे से इसको मैंने पकाना शुरू किया था। तो इसकी साइडें मैं इस तरह से चेंज कर रही हूँ, ठीक है। अब ये मैं काफ़ी इसको पका चुकी हूँ। इसमें वो जो वाटर मैंने थोड़ा सा लिया था, तकरीबन पाँच चम्मच जितना वाटर था वो मैंने डाल लिया इसमें। तो इसको जो है अब मैं इसके ऊपर ढाँप के पकाऊंगी इससे अपने ही पानी में और कुछ जो मैंने पानी डाला एक्स्ट्रा उसमें ये अच्छे से गल जाए और इसमें तो कहीं से कच्चापन ना आए, कोई कच्चा रह ना जाए यहाँ से पीस। अच्छा पहले जो मैंने जितनी बोटियों की आपको शेप दिखाई थी वो उससे मैंने हाफ़ कर लिया, सारी जो है ना उसे डबल कर ली थी मैंने। जब मैंने इसको निकाला था ना मैरिनेटेड को तो फिर मैंने इसकी पीसेस कर लिए थे। आपको अगर मैरिनेट करने से पहले ही आप इसको शेप दे लें जितने आपको तिक्के चाहिए, छोटे छोटे चाहिए, बड़े बड़े चाहिए, वो आप पे डिपेंडेड है। आप उसको पहले ही जो है उस उतनी कटिंग कर लो ताकि वो अच्छे से मैरिनेट हो जाए, कहीं से मैरिनेशन कम ना रह जाए। तो अब इसके ऊपर मैंने रख दी थी सीटी, क्योंकि इसके सेंटर में जो है वो आपसे होल था तो होल में से जो है बाई गैस निकल जाती सारी, तो अच्छे से दम ना आता, तो मैंने ऊपर सीटी रख ली थी। वो इसलिए आपके पास अगर कोई ढक्कन होगा तो आप अच्छे से उसे ढांपिए कि कहीं से वो एयर टाइट रहे, कहीं से वो बाहर ना आ जाए, यानी उसका हीट अप कहीं से बाहर ना निकले। तो अच्छे से ही वो जो उसका अपना पानी निकाल देगा इस तरह से चिकन, वरना अगर कहीं से निकलता होगा इसका हीट निकलता होगा ना तो दम अच्छे से ना आएगा तो तभी रेसिपी में वो टेस्ट अच्छा सा नहीं आएगा जो हमें चाहिए। अब इसको मैं अच्छे से पकाती रहूँगी। इसे मैं ज़्यादा नहीं खोला ही, बस ये भी आई हूँ मैं तकरीबन पंद्रह मिनट बाद। थोड़ी सी फ्लेम के ऊपर मैंने इसे दम दिया था, बिल्कुल पंद्रह मिनट लगे हैं इसको, तकरीबन कुक हो गया होगा। फिर से मैंने, मुझे कमी लगी, मैंने जब चेक किया तो मैंने कहा चलो पानी सुखा ही लूँ, तो मैंने पानी सुखा लिया यहाँ पे, ठीक है। दो तीन मिनट, इसको तकरीबन सत्रह मिनट लगे हैं टोटल। दो मिनट मैंने फिर दम दे दिया था। उसके बाद मैंने इसको खोल के सारा वाटर ड्राई कर लिया है और ये देख सकते हो आप यहाँ पे अच्छे से ये जूसी सा बन गया है। ये आपको एक बोटी जिस तरह से तोड़ के दिखाती हूँ। लकड़ी के चम्मच से ये कितनी अच्छे से टूट रही है, अदरवाइज़ अगर सख्त होती तो ये कभी ना टूटती। तो ये बिल्कुल रेडी टू ईट है, तो मतलब डिश आउट करने के लिए रेडी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दही की क्वांटिटी जो भी जितनी भी थी वो सारा चिपक गया है इस टिक्कों को। ये टिक्के नुमा कोई रेसिपी है, जैसे ड्राई चिकन कह सकती हूँ, फ्राइड चिकन तो नहीं है ये। <laughs> मैंने तो टिक्का सोचा हुआ था Chicken Tikka बनाऊंगी, उसे मैरिनेट अच्छे से करके। तो ये मैरिनेशन वाला Chicken Tikka recipe है। फ़ौरन बनाना चाहिए तो फ़ौरन बना लें, जितना टाइम उसको रेस्ट देंगे मैरिनेशन को उतना ही टेस्ट चिकन में आएगा। मतलब अगर आप ओवरनाइट भी रखते हो, मैंने ओवरनाइट रखा था तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, वो मसाले सारे रच जाते हैं इसमें और एक बहुत ही लुत्फ़अंदोज़ सा जो है रेसिपी बन कर के तैयार होती है। जी jnaab, यहाँ पे मैं इसको अब डिश आउट करूँगी। तो कैसी लगी मेरी recipe comment section में लाजमी बताइएगा। जो कि नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा और इस रेसिपी को किसी दही की चटनी के साथ या केचप के साथ इंजॉय कीजिएगा। मैं भी चली इंजॉय करने। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।